Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे अबाउट क्लास 6 Science का एक जो चैप्टर है light shadow and reflection. तो फ्रेंड्स, light से आपको क्या याद आता है? सनलाइट जो हमें मिलती है, जो अर्थ पे light आती है वो कौन सी होती है? सनलाइट। तो, अ, फ्रेंड्स, कभी आपने टॉर्च चलाया होगा? टॉर्च की, अ, जब आपने अगर किसी अंधेरे कमरे में टॉर्च जलाते तो टॉर्च की light आपको दिखती है, उसका पाथ आपको दिखता है, वो कैसे जाता है? एकदम स्ट्रेट। तो फ्रेंड्स, इससे ये प्रूफ होता है कि light travels in a straight line. तो आज की क्लास में हम light और शैडोज के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे और इस वीडियो में बेसिकली मैं आपको पढ़ाऊंगी about two type of objects, luminous and non luminous objects. तो ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स और नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं? ल्यूमिनस यानी जिसकी खुद की light हो, जो अपनी खुद की light एमिट करता हो, जैसे कि आप बोल सकते हैं सन, स्टार्स, आप बोल सकते हैं टॉर्च, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं टॉर्च, यहाँ पे टॉर्च या फिर बल्ब का एग्जाम्पल। तो ये सब किस चीज़ के एग्जाम्पल्स हैं? ये वो सब्सटेंसेस हैं जिनकी खुद की light है। तो this is an example of a luminous object. तो हम डेफिनेशन देखते हैं। Anything which emits light such as a torch, a candle, the sun and an electric bulb is a luminous objects. Luminous objects have their own light. So as you can see, torch की खुद की light होती है, तो इसीलिए बल्ब की भी खुद की light होती है, इसीलिए ये एग्जाम्पल है ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स के। So I hope this is clear to you. अब नेक्स्ट आप देखिए ट्री। क्या ट्री की खुद की light होती है? नहीं। तो फिर वो हमें दिखता कैसे है? क्योंकि जो सन की light उस पर पड़ रही है वो उसे रिफ्लेक्ट कर रहा है और हमें दिख रहा है। तो नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स वो होते हैं जिनकी खुद की light नहीं होती है, but they reflect the light which is put on them. For example, you see non-luminous objects by the light reflected from them. जो भी light वो रिफ्लेक्ट करते हैं उनके थ्रू ही वो विजिबल होते हैं। The moon, the trees, rivers, birds, flowers, we human beings are all examples of non-luminous objects. तो I hope luminous और non-luminous दो टाइप के ऑब्जेक्ट्स आपको क्लियर है। अब हम एक दूसरे कैटेगराइजेशन पे जाएंगे जिसमें कि हम स्टडी करेंगे about transparent, translucent and opaque objects. So transparent क्या होता है? I am sure आप सबको पता है। Transparent जैसे कि ग्लास, ग्लास क्या है? Transparent, आप उसके आर पार देख सकते हैं। अगर मैं बात करूँ वाटर, वाटर के भी आप आर पार देख सकते हैं। अगर आपने ग्लास लिया, इसमें पानी भरा, तो क्या आप मुझे दिख पाएंगे उसके आर पार? हाँ, तो वाटर इज ऑल्सो Transparent. तो ऐसे सब्सटेंसेस जिनके थ्रू लाइट पास हो सके वो Transparent ऑब्जेक्ट्स होंगे। सो डेफिनेशन क्या है? Substances which allow light to pass through them are called Transparent objects. For example, glass, water allow the light falling on them to pass through. But अब आप याद कीजिए, जब आप आर्ट एंड क्राफ्ट करते हैं तो आप एक ट्रेसिंग पेपर लेते हैं या बटर पेपर लेते हैं, इसको ऑयल्ड पेपर भी बोला जाता है, जैसे कि आप यहाँ पिक्चर में देख सकते हैं। तो क्या आप इसके थ्रू देख सकते हैं? आप इसके थ्रू थोड़ा बहुत देख सकते हैं। तो मैं कहूँगी पार्शियली आप देख सकते हैं इसके थ्रू, कंप्लीटली नहीं देख सकते। तो जिसके थ्रू पार्शियली देखा जा सके वो Transparent तो नहीं होगा, वो होगा Translucent. So the next categorization is Translucent. Substances like tracing paper, oiled paper and ground glass allow some light to pass through them, but not enough to help you see through them clearly. तो clearly आप उनके थ्रू नहीं देख सकते। Substances which allow only some light to pass through them are known as translucent substances. तो आप यहाँ पे एग्जाम्पल देख सकते हैं, ग्लास Transparent सब्सटेंस का एग्जाम्पल है, ऑयल्ड पेपर जो है आपका ये एग्जाम्पल है Translucent ऑब्जेक्ट का। तो अब हम नेक्स्ट जो एक लास्ट कैटेगराइजेशन है वो होता है ओपेक ऑब्जेक्ट। ये थोड़ी सी, ये पूरी लाइट को अपने थ्रू पास होने देते हैं, ये थोड़ी सी लाइट को अपने थ्रू पास होने देते हैं, और ओपेक ऑब्जेक्ट्स अपने थ्रू लाइट को पास होने ही नहीं देते। तो अगर मैं आपसे पूछूं, am I an example of an opaque object, क्या मेरे थ्रू लाइट पास हो सकती है? नहीं। तो I, yes I am an opaque object, क्योंकि मेरे थ्रू लाइट पास नहीं हो सकती। Substances which do not allow light to pass through are called opaque. Wood, metals and most other substances are opaque. तो जैसे यहाँ पे ये वुड पड़ा है, क्या मैं इसके आर पार देख सकती हूँ? नहीं। तो ये किसका एग्जाम्पल होगा? ओपेक ऑब्जेक्ट्स का। तो आई होप ये कैटेगराइजेशन आपको क्लियर है। So let's proceed next to what is a shadow. Shadow क्या होती है? अगर मैं बात करूँ, जब हम रात में वॉक कर रहे होते हैं रोड पे, तो हमें एक ब्लैक कलर का आ, ऐसा लगता है हमारी एक Shadow बन गई है, एक ब्लैक कलर की इमेज टाइप ऑफ होती है। तो that is nothing but a shadow. और वो क्यों बनती है? क्योंकि जब हम स्ट्रीट लाइट को ब्लॉक कर देते हैं, तो जब भी हम लाइट को ब्लॉक कर देंगे तो जो एक ब्लैक कलर का जो इमेज बनेगा उसी को क्या बोलते हैं? Shadow. जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर ये जो चीज़ आपको दिखाई दे रही है, this is nothing but a shadow. So shadow की डेफिनेशन क्या होती है, आइए हम वो देखते हैं।
A shadow is a dark space behind an opaque object where light is blocked by the object. तो अगर कोई ऑब्जेक्ट light को ब्लॉक कर रहा है तो कोई एक ब्लैक स्पेस क्रिएट होगी और उसी ब्लैक स्पेस के क्रिएट होने का रीज़न है कि light ब्लॉक हो गई है और उस ऑब्जेक्ट ने light ब्लॉक करी है, तो वो जो ब्लैक स्पेस होगी वो किसकी शेप की होगी? उस ऑब्जेक्ट की शेप की होगी। This is known as a shadow. So I hope what is a shadow is clear to you. और ये कब होगा? एक ओपेक ऑब्जेक्ट जब light को ब्लॉक करेगा तब। So when an opaque object is placed in the path of light, it stops light from passing through. क्योंकि वो ओपेक है तो वो light को पास होने नहीं देगा और इसीलिए जो ब्लैक स्पेस क्रिएट होगी वो ही क्या कहलाती है? Shadow. Since light travels in straight line and cannot bend around the opaque object, it cannot light up the space behind it. So this is very correct. हमने पहले ही पढ़ा है कि light जो है वो स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करती है। तो अगर light स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल नहीं करती होती तो सपोज अगर मुझे इस पेन की Shadow, अगर ये पेन एक ओपेक ऑब्जेक्ट है और अगर इसकी Shadow नहीं आनी चाहिए तो उसके लिए light यहाँ से बेंड करके यहाँ से भी तो पास कर सकती थी, बट ऐसा नहीं होता। Light हमेशा कैसे पास करती है? स्ट्रेट लाइन में पास करती है। तो अगर यहाँ पर light ब्लॉक हुई है ओपेक ऑब्जेक्ट से तो क्या आएगा यहाँ पे? Shadow. So the reason is because light travels in straight line. So I am sure ये तो आप सबने ऑब्जर्व किया ही है कि light travels in straight line. So I hope the concept of shadow is clear to you. अब हम डिटेल में पढ़ेंगे अबाउट एन एक्टिविटी जो हमें Shadow के बारे में और डिटेल्स बताएगी। तो सपोज आप यहाँ पे एक देख सकते हैं, ये एक विंडो, uh, है लोहे की, मैंने एक विंडो यहाँ पर ली हुई है। अब होगा क्या, ध्यान से देखिए। When sunlight enters through the window with the grills, shadows of the grills are formed. तो ये जो ग्रिल है इसकी Shadow बन जाएगी। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि ग्रिल जो है वो क्या है, वो एक ओपेक ऑब्जेक्ट है और जो सनलाइट आ रही है वो तो स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करती है। तो जहाँ जहाँ पे भी ये ओपेक ऑब्जेक्ट होगा वहाँ वहाँ से light पास नहीं कर पाएगी और इसीलिए इस विंडो ग्रिल्स के पीछे क्या बन जाएगा, एक ब्लैक स्पेस, जिसको कि हम क्या बोलते हैं, Shadow. तो ये तो आपने अपने डे टू डे लाइफ में ऑब्जर्व भी किया होगा Shadow को। If you look at the beam of the sunlight from a side, you will find dark spaces in the beam. It is a dark space behind an opaque object. So this dark space behind an opaque object is nothing but the shadow of the grill. So I hope this activity is clear to you.
Shape and size of a shadow. तो अब Shadow का शेप और साइज कौन-कौन से फैक्टर्स डिटरमिन करते हैं हमें वो पढ़ना है। The size of a shadow changes with the distance between the light source and the object. तो light सोर्स और ऑब्जेक्ट का जो डिस्टेंस है अगर वो चेंज होगा तो आपका जो साइज है Shadow का वो भी चेंज होगा। देखते हैं कैसे चेंज होगा। As the distance between the light source and the object increases, the shadow becomes smaller. तो जैसे ही डिस्टेंस इंक्रीज होगा light सोर्स का हमारे ऑब्जेक्ट से, तो क्या होगा, आपका Shadow का साइज जो है वो क्या हो जाएगा, छोटा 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 हो जाएगा। Next factor, as the distance between the object and the screen increases, the shadow on the screen becomes larger. तो जैसे जैसे हम, अगर हम किसी स्क्रीन के ऊपर एक Shadow को देख रहे हैं तो जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ेगा तो Shadow का साइज क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। और जैसे जैसे ऑब्जेक्ट स्क्रीन के पास आएगा उसका साइज स्क्रीन पे क्या दिखेगा, एकदम छोटा दिखेगा। And the last factor affecting is the shape and size of a shadow will also depend on the angle between the light source and the object. तो अगर different angle से देखेंगे तो size of the shadow will be different. So I hope shape and size of shadow क्या होता है ये आपको एकदम क्लियर है। ये जो फैक्टर्स हैं ये Shadow के बारे में हमें बताते हैं कि Shadow का साइज कैसा होगा, Shadow का शेप जो है वो कैसा होगा। So I hope this is clear to you. In our next video, we'll be studying about pinhole camera. Thank you. Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे about light, shadow and reflections, जो कि क्लास 6 Science का चैप्टर है। तो फ्रेंड्स, इसके पहले वाली वीडियो में हमने पढ़ा था about light and its properties and about transparent, translucent and opaque objects and about shadows. तो आज की वीडियो में बेसिकली हम पढ़ेंगे अबाउट पिन होल कैमरा। तो हम सबको पता है कैमरा में क्या होता है, एक लेंस होता है, बट पिन होल कैमरा एक ऐसा कैमरा है जिसमें कोई लेंस नहीं होता। और हम अगर आपसे बात करें उसका नाम पिन होल क्यों है, क्योंकि उसका जो होल जहाँ से कि इमेज फॉर्म होती है वो जो होल है वो एकदम पिन के साइज का है। तो एक नेचुरल पिन होल कैमरा जो हम ऑब्जर्व करते हैं वो होता है कि जब सपोज मैं एक, अ, किसी भी, अ, फॉरेस्ट या किसी भी ऐसे एरिया जिसमें बहुत सारे ट्रीज़ हैं वहाँ से वॉक कर रही हूँ, तो मुझे ऐसा दिखता है कि ट्रीज़ के बीच में जो है, अ, नीचे ग्राउंड पे there are small small shadows, small small spots, और वो हमें दिखाई देते हैं। और ये जो प्रोसेस है ये जो है इसी को हम एक पिन होल कैमरा बोलते हैं। यानी कि जो लीव्स हैं उनके बीच में जो स्मॉल स्मॉल स्पेसेस हैं उसी को हम बोल रहे हैं पिन होल्स, और नीचे ग्राउंड पे जो इमेजेस बन रही है वो पिन होल कैमरा से इमेजेस बन रही हैं। तो ये आई एम श्योर आपने नोटिस किया होगा कि, अ, ये जो स्मॉल स्मॉल शेडोज होती है, स्मॉल स्मॉल स्पॉट्स होते हैं, they are nothing but the image formed by the pin hole camera. And where is the camera? Between the small small spaces between the trees. तो अगर मैं आपसे बात करूँ, आप यहाँ देख सकते हैं जैसे कि ये ट्री है, अब यहाँ ट्री, अ, में यहाँ पे छोटी छोटी स्पेसेस है, यहाँ से सनलाइट एंटर करेगी और जब ये ग्राउंड पे इमेज फॉर्म करेगी वो स्मॉल स्मॉल स्पॉट्स ही क्या होंगे, इमेजेस। और ये जो स्मॉल सी स्पेस है जिसके थ्रू वो light आ रही है और इमेज फॉर्म करी है, this is nothing but an example of a pin hole camera. तो ऐसे आप यहाँ पे बहुत सारे पिन होल कैमराज देख सकते हैं। तो ये एक नेचर का एग्जाम्पल है जहाँ पे आपको पिन होल कैमरा दिख रहा है। So there is an interesting pinhole camera in the nature. When we pass under a tree covered with large number of leaves, we notice small patches of sunlight under it. तो ये जो small patches of sunlight है, they are nothing but the images formed by the pinhole camera. These circular images are pinhole images of the sun. तो ये sun की ही pinhole images हमारे को दिखाई देती हैं। The gaps between the leaves act as pinholes. तो ये जो gaps होते हैं leaves के बीच में, यही एक्ट करते हैं पिन होल्स की तरह, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, gaps between the leaves act as a pin hole. तो ऐसे बहुत सारी इमेजेस आपको दिखाई देती है और ये सर्कुलर क्यों होती है? क्योंकि ये सन की इमेजेस हैं, that is why. So, uh, now let's proceed to an activity जिसमें कि हम एक पिन होल कैमरा एक्चुअल में बनाएंगे। ये जो हमने पिन होल कैमरा देखा था ये तो नेचर का था, अब हम एक्चुअल में पिन होल कैमरा बनाएंगे और उसे कैसे बना सकते हैं वील स्टडी। तो जैसे कि आप एक कार्डबोर्ड, अ, लेंगे और उसका एक बॉक्स बनाएंगे इस तरीके से, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। और जब ये कार्डबोर्ड का बॉक्स बन जाएगा तो आप क्या करेंगे, किसी भी एक साइड, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं जहाँ पे इन्वर्टेड ट्री की आपको इमेज दिख रही है, तो आप यहाँ पर जो साइड है उसमें कार्डबोर्ड हटा देंगे और कार्डबोर्ड हटा देने के बाद आप उस पर ट्रेसिंग पेपर लगाएंगे। और ट्रेसिंग पेपर लगाया आपने जिस भी फेस पे, उस फेस के ऑपोजिट फेस पे आप एक स्मॉल होल कर देंगे यूजिंग अ पिन। तो उसी, वही जो स्मॉल होल है जो कि आप यहाँ देख सकते हैं, यही है हमारा पिन होल कैमरा और यही जो है इमेज फॉर्म करेगा किसी भी ऑब्जेक्ट की। तो अब हम ध्यान से देखते हैं कि ये एक्टिविटी में हमने किया क्या क्या है और ये जो इमेज बनी है ये कैसी बनी है, क्या हुआ है, या पिन होल कैमरा एक्चुअली में होता क्या है। So cut out one end of a cardboard box and fix a tracing paper over the end. जैसे कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे आपने ट्रेसिंग पेपर फिक्स किया और उसके ऑपोजिट एंड पे आपने एक होल किया। Make a small hole at the centre of the opposite face of the box. तो इसके ऑपोजिट यानी इसके सामने वाला जो फेस था इसमें हमने एक होल बना दिया। Point the hole towards bright object like a candle flame और अ ट्री। तो आपने जो है ये जो होल है इसको एक किसी ट्री के सामने रख दिया, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। तो ये ट्री जो है इसकी इमेज इस पिन होल कैमरा के थ्रू यहाँ बन गई, जो आपका, अ, ट्रेसिंग पेपर है उसके ऊपर।
You will see an inverted image of the flame on the tracing paper screen. तो ट्रेसिंग पेपर जो आपकी स्क्रीन है उस पर आपको इन्वर्टेड इमेज, जो भी आपने यहाँ ऑब्जेक्ट रखा है उसकी इन्वर्टेड यानी उल्टी की हुई इमेज यहाँ पर मिल जाएगी। यानी अगर ये ऑब्जेक्ट ऐसा है तो ये ऐसा इन्वर्ट होकर के वहाँ सामने आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि पिन होल कैमरा से जो इमेज आई है वो हमेशा कैसी आती है, इन्वर्टेड। इन्वर्टेड मतलब अपसाइड डाउन। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं ट्री क्या हो गया है, इन्वर्ट हो गया है। उसके बाद जो एक बड़ा सा ऑब्जेक्ट था उसकी इमेज एकदम छोटी सी आएगी, राइट। ये बड़ा सा ट्री है बट ये जो स्क्रीन है जिस पे इमेज बनी है वो इमेज जो है वो बहुत ही छोटी हो जाएगी। उसके बाद ये जो ट्री है ये आपका एक कलर्ड ऑब्जेक्ट है, तो यहाँ पर जो इमेज आएगी वो भी कलर्ड आएगी। यही Shadow और हमारी इमेज में डिफरेंस है कि Shadow हमेशा ब्लैक होती है, जैसे कि हमने हमारी प्रीवियस वीडियो में पढ़ा, बट इमेजेस जो हैं वो क्या होती हैं, कलर्ड होती है। और ये बहुत ही स्मॉल स्पेस, स्मॉल होल है जिसके थ्रू लाइट पास कर रही है। तो अगर ये बहुत ही स्मॉल स्पेस है जिसके थ्रू लाइट पास कर रही है तो ये Shadow क्या होगी, बहुत ही स्मॉल होगी। और इसके साथ साथ ये इन्वर्टेड क्यों होगी, क्योंकि हमें पता है light travels in straight line. तो जो लाइट की रे यहाँ से ट्रैवल करेगी वो इस होल से ट्रैवल करते हुए यहाँ नीचे आएगी, और जो लाइट की रे ये बॉटम ऑफ द ट्री से ट्रैवल करेगी वो इस होल से ट्रैवल करते हुए ऊपर आएगी। तो अगर ये वाले पार्ट से जो लाइट, लाइट की रे जा रही है वो ऊपर की तरफ है तो ये वाला पार्ट आपको ऊपर दिखेगा, और यहाँ से जो लाइट रे आ रही है वो इस टॉप वाले पार्ट ऑफ द ट्री से आ रही है तो ये वाला पार्ट आपको नीचे दिखेगा। तभी ये इमेज क्या हो गई है, अपसाइड डाउन, यानी कि इन्वर्ट। तो आई होप आपको पिन होल कैमरा का कॉन्सेप्ट क्लियर है। मैं एक और बार आपको रिवाइज कराती हूँ कि पिन होल कैमरा से जो इमेज बनेगी उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या-क्या होंगे। So the images are inverted upside down, ये तो हम पहले ही देख चुके हैं कि इमेजेस कैसी होंगी, अपसाइड डाउन होंगी। This is because light travels in straight lines, जैसे कि हमने हमारी प्रीवियस स्लाइड में देखा। The rays travelling from the top and bottom of the object cross the pin hole and continue to move in a straight line. The images are not too bright because very little light enters through the small hole. तो बहुत ही कम लाइट एंटर होगी तो इमेज जो आपकी फॉर्म होगी बटर पेपर या फिर आपकी जो, अ, पेपर जो आपने लगाया था ट्रेसिंग पेपर, उसकी स्क्रीन पे जो इमेज आएगी वो बहुत ही हल्की आएगी, फेडेड टाइप ऑफ। क्यों? क्योंकि लाइट जो पिन होल के थ्रू पास हो सकती है वो बहुत कम होगी। The images are colored. This is an important difference between an image and a shadow. तो इमेजेस कलर्ड होती है और Shadow ब्लैक होती है। So I hope, uh, the concept of pinhole camera is absolutely clear to you. In our next video, हम पढ़ेंगे about the frequently asked questions of this chapter, light, shadows and reflection. Thank you.
Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे light shadows and reflection, जो कि क्लास 6 Science का चैप्टर है। तो इसके प्रीवियस वीडियोस में हमने light और Shadow के बारे में पढ़ा और पिनहोल कैमरा के बारे में पढ़ा। आज की क्लास में हम रिफ्लेक्शन के बारे में पढ़ेंगे। सो, रिफ्लेक्शन क्या होता है? बेसिकली आप अपने आप को मिरर में देखते हैं, that is nothing but a reflection of yours. अगर मैं आपसे बात करूं, यहाँ पे आप एक इमेज देख रहे हैं, यहाँ पर एक हमारे पास टाइगर है एंड ये वाटर एक स्क्रीन की तरह एक्ट कर रहा है, जिसपे कि यहाँ पे मेरे को क्या दिख रही है, एक इमेज दिख रही है। तो ये इमेज जो आपको दिख रही है नीचे, this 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 is not a tiger but just a reflection of the tiger. So this is what is called reflection. तो अब रिफ्लेक्शन की डेफिनेशन क्या है, आइए हम देखते हैं। When light falls on a surface, a part of it bounces off. This changes the direction of light. This bouncing of light at a surface is called reflection. तो सपोज किसी सरफेस से light टकराई तो वो वहाँ से बाउंस ऑफ करती है और इस बाउंसिंग ऑफ ऑफ light को ही क्या बोला जाता है, रिफ्लेक्शन। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि सारी की सारी light जो है वो नहीं, बट थोड़ा सा पार्ट ऑफ light जो है वो क्या करता है, वो बाउंस करता है और जिस जिसके की वजह से उसके बाउंस होने की वजह से उसका डायरेक्शन चेंज होता है और इसी से जो बनता है वो क्या होता है, उसका रिफ्लेक्शन। सो आई होप ये जो बाउंसिंग ऑफ light है जिसको कि हम रिफ्लेक्शन बोल रहे हैं, ये जो है ये आपको क्लियर है। Now all the surfaces reflect light but polished surfaces reflect more. तो जो भी एक शाइनी या पॉलिश्ड सरफेस है वो ज़्यादा रिफ्लेक्ट करता है light को। तो आ, उसका एग्जाम्पल है metal, glass, they reflect light better than others. तो ये जो रिफ्लेक्शन ऑफ light है कि light का किसी चीज़ से आके टकराना और अपना डायरेक्शन चेंज कर लेना, ये जो रिफ्लेक्शन ऑफ light है ये ज़्यादातर पॉलिश्ड सरफेसेस जो है दिखाते हैं। तभी आपने देखा होगा कि अगर मैं बात करूँ मिरर की, तो मिरर जो है, मिरर एक जो है पॉलिश्ड, उसके पीछे एक सरफेस लगा होता है, एक मेटल की लेयर लगी होती है जो कि पॉलिशिंग वाला होता है। जैसे कि एल्यूमिनियम मेटल की अगर मैं बात करूँ, शाइनी मेटल होता है। So mirrors are made up of polished glass. तो पहले तो मिरर्स में पॉलिश्ड ग्लास होते हैं, उसके बाद ग्लास के पीछे एक लेयर ऑफ मेटल होता है। Then layer of metal may be silver और एल्यूमिनियम एट द बैक. तो ये जो मेटल लेयर है ये जो है ये सबसे ज़्यादा रिफ्लेक्शन में मदद करता है। सो, मिरर्स का जो मेन प्रिंसिपल है वो ये है कि सबसे पहले तो आप पॉलिश्ड ग्लास लेंगे और उसके पीछे जो आप लेयर लगाएंगे वो आप किसी मेटल की लेयर लगाएंगे लाइक एल्यूमिनियम और सिल्वर। अब सिल्वर को हम इसलिए नहीं यूज़ करते ज़्यादातर क्योंकि वो बहुत एक्सपेंसिव होता है, तो हम यूज़ कर सकते हैं चाहे तो सिल्वर, और aluminium is most frequently used and it is coated with a layer of this metal at the back. तो the metal layer is the main reflecting surface of a mirror. तो जो मेन जहाँ से रिफ्लेक्शन होता है वो क्या होता है, वो मेटल लेयर होता है।
So metal layer is the main reflecting surface of a mirror. The glass lets us to see the image formed by reflection. तो अगर मैं बोलूँ कि मुझे कांच में अपनी इमेज दिखाई दे रही है तो वो क्या है? That is not me but that is just a reflection of me. तो हमारे को अगर कभी भी इमेज दिखाई देती है तो that is just a reflection on a screen. जैसे कि हम यहाँ पर देख सकते हैं हमें रिफ्लेक्शन दिखाई दे रहा है इन वाटर। अब हम अगर आगे देखें तो हमें रिफ्लेक्शन दिखाई दे रहा है इन द मिरर। जैसे कि आप यहाँ एग्जांपल में देख सकते हैं, यहाँ मिरर है और यहाँ पे ये इस लेडी का जो है सामने मिरर में क्या दिख रहा है, रिफ्लेक्शन दिख रहा है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं ये क्या दिख रहा है, रिफ्लेक्शन दिख रहा है। So this is nothing but an example of reflection. So I hope अब आपको समझ में आ गया है how are mirrors made, mirrors किस तरीके से बनाए जाते हैं और सबसे ज़्यादा रिफ्लेक्शन कहाँ से होता है, जो उनके पीछे लेयर लगती है मेटल की, उससे रिफ्लेक्शन होता है। तो मिरर्स का जो कॉन्सेप्ट है आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। और इस पूरे चैप्टर के नोट्स अगर आपने बाय चांस मिस कर दिए हैं तो आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnet brains dot com पर इस चैप्टर के सारे नोट्स अरेंज्ड ऑर्डर में मिल जाएंगे। वहाँ पर आपको क्लास फोर्थ टू ट्वेल्थ तक के सारे के सारे सब्जेक्ट्स के नोट्स मिल जाएंगे, जो कि जहाँ आप उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं और वीडियोस भी होंगे जिन्हें आप व्यू कर सकते हैं। और हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम इस चैप्टर के फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस पूछेंगे। फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे from the point of view of your exams from this chapter light, shadow and reflections. So I hope this chapter is clear to you, which is completed now. Thank you.